Dear students, welcome to the next chapter of Gymnosperms. Myself Dr.Ajay Sharma, Associate Professor in Botany, Government Bangur College, Didwana. Gymnosperms में अगला जो हम अब टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं that is cycas. General हमने सारा पढ़ लिया, जनरल कैरेक्टर्स पढ़ लिए, इवोल्यूशन एंड ओरिजिन पढ़ लिया। इसके बाद अब हम टेक्स्ट स्टडी पर आएंगे, वो प्लांट की स्टडी पर आएंगे जनरा पे। तो पहला हमारा जनरा जो सिलेबस में है that is cycas. सबसे पहले आप जानते हैं कि हमको कोई भी प्लांट अगर पढ़ना है तो उसकी सिस्टमेटिक पोजीशन या वर्गीकरण हमको पता होना चाहिए। जिम्नोस्पर्म में इसका वर्गीकरण साइकस का है। Division Cycadophyta, class Cycadopsida, order Cycadales, family Cycadaceae and genus Cycas. जो साइकस है ये ग्रीक वर्ड केकस से बना है, जिसका मतलब होता है कोको पाम। ठीक है, एक बार वर्गीकरण और देख लें। Division Cycadophyta, class Cycadopsida, order Cycadales, family Cycadaceae and genus Cycas. इसको ग्रीक वर्ड जो साइकस नाम पड़ा है इसका, that is Cycas means coco palm. आप देखिए पिक्चर में आपको कितना सुंदर ये प्लांट इधर दिखाई दे रहा है। आगे आगे और भी सुंदर इसकी पिक्चर्स आपको दिखाई देंगी। इसके बाद है डिस्ट्रीब्यूशन एंड अकरेंस, यानी कि कहाँ कहाँ पाया जाता है और किन परिस्थितियों में पाया जाता है, that is distribution and occurrence. इसकी इंक्लूड्स ट्वेंटी स्पीशीज, लगभग बीस जातियाँ इसकी ज्ञात हैं। अकर्स वाइल्ड और cultivated in tropical and sub tropical regions, जो कि जंगली या कल्टीवेटेड उगाई जाती हैं वैसे जो खेती की टाइप से इस तरीके से कल वाइल्ड और जंगली और कल्टीवेटेड दोनों फॉर्म में जो है ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स में पाई जाती है। इसके अलावा साउथ ऑफ ईस्टर्न हेमिस्फेयर में जैसे Japan, India, China, Australia, coast of Africa, Myanmar, Bangladesh, Mauritius, Nepal आदि में इसकी विभिन्न जातियां पाई जाती हैं। सिक्स स्पीशीज इंडियन, यानी कि भारत की में इसकी छह जातियां पाई जाती हैं, जिसमें से चार वाइल्ड हैं, four are wild and two cultivated, दो कल्टीवेटेड है यानी कि खुद उगाई गई हैं या बनाई गई हैं। इनके नाम देखिए, पहली साइकस सर्सिनेलिस, दूसरी साइकस रम्फाई, तीसरी साइकस पेक्टिनाटा और चौथी साइकस बेडोमाई। चार स्पीशीज जो वाइल्ड हैं, Cycas circinalis, Cycas rumphii, Cycas pectinata and Cycas beddomei. इसके अलावा दो कल्टीवेटेड स्पीशीज हैं, Cycas revoluta and Cycas siamensis. Cycas revoluta and Cycas siamensis. ये देखिए, ये सर्सिनेलिस है जिसमें बहुत लंबी लंबी लीव्स होती हैं। ये आपको इसमें दिखाई दे रहा है डायग्राम में, वो जो पिक्चर इसकी मैंने यहाँ लगाई हुई है स्लाइड के ऊपर। स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी, आप जानते हैं कि जो प्लांट बॉडी है वो डिप्लॉयड है इसकी, इसलिए इसको स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी कहा गया है। और सबसे बड़ी बात स्पोरोफाइट की क्या थी जो आपने पढ़ी है कि पौधा रूट, स्टेम और लीफ में विभेदित होता है। ठीक है, plants are low and palm like, height four to six feet, चार से आठ फीट का पौधा होता है, लो पाम जैसा, ठीक है, palm like. Tallest species Cycas media, सबसे जो लंबी इसकी जाति है वो साइकस मीडिया है जो लगभग 20 फीट की हाइट तक पहुंचती है। स्टेम अनब्रांच्ड है, कॉलुमनर है तथा covered with persistent leaf bases, यानी कि जो तना है वो कैसा है, अशाखित है, अनब्रांच्ड अशाखित है। कॉलुमनर स्तंभ जैसा है, गोलाकार स्तंभ है, कॉलुमनर का मतलब होता है स्तंभिक, और covered with persistent leaf bases, यानी कि इसकी लीफ जड़ जाने के बाद जो लीफ का आधार होता है वो तने के ऊपर जुड़ा हुआ पाया जाता है, इसको परसिस्टेंट लीफ बेसिस कहते हैं। ठीक है, लीफ का जो आधार है वो तने के ऊपर लगा हुआ पाया जाता है। Leaf segment remains circinately involute within the bud, leaves are dimorphic. जो पत्तियां हैं वो जब बड स्टेज होती हैं, यानी कि छोटी युवा अवस्था जब निकलनी शुरू होती हैं तो उस समय सर्सिनेटली वर्नेशन शो करती हैं, यानी कि देखिए सर्सिनेट वर्नेशन में लीफ जो है पूरी इस तरीके से गोल होगी और लीफलेट भी ऐसे ही गोल होती हैं। फिर जैसे जैसे लीफ बड़ी होने लगती हैं तब ये खुलकर फिर इस तरीके से हो जाती है। तो ये जो स्पाइरली कॉइल्ड जो स्ट्रक्चर है, this is called circinate vernation. ठीक है, लीफ डाइमॉर्फिक है, यानी कि दो प्रकार की लीव्स पाई जाती हैं, स्केली लीव्स हैं और ये ग्रीन लीव्स आपको दिखाई दे रही हैं।
Female reproductive structures, the megasporophylls are not aggregated in cones. इसके अंदर जो मादा जननांग हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर हैं, उनको मेगास्पोरोफिल कहते हैं, यानी कि गुरु बीजाणुपर्ण कहा जाता है, जो शंकुओं में व्यवस्थित नहीं होते हैं, कोन्स में नहीं, लूजली अरेंज्ड होते हैं। Cycas में ये खास बात है कि जो इसका फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, गुरु बीजाणुपर्ण है, वो शंकु में ना होकर लूजली अरेंज होता है, दूर दूर व्यवस्थित होते हैं। Ovules two or more borne on the lower margins in ascending orders. और इस जो गुरु बीजाणुपर्ण है इसकी लोअर सरफेस पर असेंडिंग ऑर्डर में दो या अधिक बीजा ओव्यूल बीजाणु पाए जाते हैं। ये आगे आप देखेंगे, इतनी डिटेल में अभी यहाँ देखने की जरूरत नहीं है। इसके बाद देखिए External morphology. ये देखिए जो ये बीच में दिखाई दे रहा है, ये लीफ यंग निकल रही है, लेकिन ये बंच पूरा आपस में बंद है। ये लीफ जितनी इसकी जो लीफलेट्स हैं, क्योंकि कंपाउंड लीफ है, संयुक्त पत्ती है, तो ये लीफलेट जो हैं वो सारी गोल होती हैं। ये फिर धीरे धीरे खुलेगा, ये सर्सिनेट वर्नेशन जैसा शो करता है। External morphology, stem, Cycas plant shows tuberous stem with young becoming columnar and unbranched later. जो तना है शुरू शुरू में ट्यूबलर होता है, यानी कि नलिकाकार होता है जब उत्पन्न होता है, then और यंग स्टेज होने पर स्तंभित हो जाता है और अनब्रांच्ड है, यह अशाखित है। Leaf shoot apex is protected by a rosette of brown scale leaf. Leaves आपने डाइमार्फिक पढ़ी, तो जो तने का अग्र सिरा है, शूट अपेक्स है, यानी कि शूट की अग्र सिरा जो है तने का, वो छोटी छोटी ब्राउन स्केल लीफ से कवर्ड होता है। Plant grows very slowly, adding a new crown of leaves every one or two years. बहुत धीरे धीरे वृद्धि करने वाला पौधा है, जिसमें लीफ क्राउन पत्तियों का एक चक्र एक या दो साल में विकसित होता है, alternating with crown of scales scale leaves. और इसके अल्टरनेट एक ये बनेगा और इसके अल्टरनेट फिर स्केल लीव्स की कवरिंग बनेगी, फिर आगे फॉलियर लीव्स बनेंगी, फिर आगे स्केली लीव्स की कवरिंग बनती है। इस प्रकार से लीव्स बहुत स्लोली पूरा का पूरा क्राउन पाँच छः सात आठ जितनी भी लीव्स स्पीशीज के हिसाब से बननी है, वो साल में एक या दो बार या दो साल में एक बार उनका विकास होता है।
सबसे पहले हम External morphology देखेंगे स्टेम की। जो स्पोरोफाइट है आपने पढ़ा, divided into root, stem and leaf. In beginning stem is underground rhizome, यानी कि जो तना है शुरुआत में भूमिगत प्रकंद प्रकार का होता है। राइजोम जैसे गांठ जो है अदरक की गांठ इस तरीके की होती है शुरुआत में। Then it grows in unbranched aerial stem, इसके बाद ये अशाखित तने में विकसित होता है। इट इज कॉलमनियर और pillar like with persistent leaf bases. इसके कैसा है ये? स्तंभिक है, पिलर लाइक है, खंबे जैसा है, विद परसिस्टेंट लीफ बेसिस, जिस पर चिग्रलन काष्ठीय जो लीफ के आधार हैं, लीफ बेसिस मैंने आपको शुरू में बताया, वो इसके ऊपर लगे हुए पाए जाते हैं। At the basis of stem sessile adventitious buds called bulbils are present, these helps in vegetative reproduction. इस तने का जो आधार है, बिल्कुल बेस वाला हिस्सा है नीचे का, वहां पर अपस्थानिक कलिकाएं उत्पन्न होती हैं, जिनको बल्बिल्स या पत्रपरक कलिकाएं कहा जाता है। ये पौधे के कायिक जनन में हेल्प करती हैं या कायिक जनन के लिए या वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के लिए उत्तरदायी होती हैं। इसके द्वारा हम निकाल कर इसको एक पौधे से दूसरा पौधा बना सकते हैं। इसके बाद leave, leaves are of two types. दो प्रकार की लीव्स हमने पढ़ी, डाइमॉर्फिक लीव्स पढ़ी थी। पहली स्केल लीव्स जो शल्क पर्ण है, more in numbers than foliage leaves, brown in colour, covers apical region of stem and protects young leaves. जो शल्क पर्ण है या स्केल लीव्स है, इनका क्या कार्य है? एक तो ये बहुत सारी हैं नंबर में, ब्राउन है, भूरे रंग की हैं, जो एपिकल रीजन है तने का उसको कवर किए होती हैं और यंग लीव्स को सुरक्षा प्रदान करती हैं। दूसरी है फॉलिएज लीव्स या सामान्य पर्ण, लार्ज ग्रीन पिन्नेटली कंपाउंड संयुक्त पिच्छाकार पत्ती होती है। लार्ज ग्रीन पिन्नेटली कंपाउंड संयुक्त पिच्छाकार पत्ती है। Divided in the sessile leaflet 80 to 100 pairs. इसके साथ जो है 80 से 100 पेयर क्या होते हैं, लीफलेट्स के होते हैं, जो एक and rachis shows circinate vernation, कुंडलित विन्यास जो मैंने बताया, सर्सिनेट वर्नेशन बना होता है। Like ferns in young stage these leaves are covered with hairs. और यंग स्टेज में ये लीव्स के पत्तियां कैसी होती हैं, रोएं या हेयर्स के द्वारा कवर्ड होती हैं। देखिए सामान्य कैसी है? संयुक्त पत्ती है। तो ये बीच का जो है दिस इज रेकिस, इसके ऊपर पेयर लगे होते हैं लीफलेट्स के, इस तरीके से, इधर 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 इधर। ये क्या है? लीफलेट्स हैं। इधर लिख देता हूं, पत्रक, जो कि कितने 80 से 100 पेयर्स के बीच में है, 80 से 100 पेयर्स के बीच में आ, ये लीफलेट्स होती हैं। सिसाइल, यानी कि इसमें तना नहीं है, सीधी रैकिस के ऊपर जुड़ी हुई होती हैं। अभी आप देखिएगा आगे शायद स्ट्रक्चर आएगा इसका भी। ये देखिए, इसको इनलार्ज करते हैं फिर आपको दिखाई देगा। ये तो कोरोलाइड रूट है पहले में, ये तना है स्तंभिक जिसके ऊपर स्कार्स ऑफ फॉलिएज लीव्स हैं, ठीक है, स्कार्स ऑफ स्केली लीव्स हैं, यानी कि निशान पड़े होते हैं, और जो बेस है फॉलिएज लीव्स का वो इस पे चिपका हुआ पाया जाता है। पूरी को आप नहीं उखाड़ सकते, स्टेम डैमेज डैमेज हो जाएगा उससे, ठीक है। फिर ये पत्ती दिखाई गई है, देखिए ये पूरी, ये स्केल लीव्स है पहली, ये फॉलिएज लीफ है। जब यंग स्टेज है तो ये सब लीफलेट्स मुड़ी हुई हैं, सर्सिनेट कॉइल लीफलेट्स हैं। जब ये खुल जाएगी तो पूरी पत्ती इस तरीके की हो जाएगी। ये पेयर्स हैं लीफलेट्स के जो एक कॉमन आधार के ऊपर जुड़े होते हैं, जिसको रैकिस कहा जाता है, ठीक है। उम्मीद है आपको ये इतना इसकी External morphology समझ में आ गई होगी। अगला बाकी का जो है शेष हम भाग जो है वो अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद। इस वीडियो में जो भी मटेरियल हमने लिया है उन सभी सोर्सेस का बहुत बहुत धन्यवाद मैं अदा करना चाहता हूँ, क्योंकि ये केवल पढ़ाने के लिए, इसका कोई भी इकोनॉमिक यूज़ नहीं है। कोरोना काल में बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाने के लिए इसका यूज़ किया जा रहा है। Thank you.